दूर करने का काम कर रही है।
अतुल लौंडे पाटिल, ठीक है।
करोड़ों लोग करोड़ों लोग जो है रास्ते पर क्यों हैं?
Manoj Singh KAKA,
मैं तो आंकड़े नहीं रख रहा हूं, मैं तो जमीनी हकीकत रख रहा हूं।
ठीक है अतुल, ठीक है। Manoj Singh KAKA, अब मुझे राजनीति समझा दीजिए, आंकड़ों के बारे में अतुल ने और महेश ने समझा दिया। राजनीति में जो परसेप्शन है उसकी लड़ाई भी उतनी ही जरूरी हो जाती है जितनी आंकड़ों की लड़ाई है, क्योंकि मध्य प्रदेश लड़ा अभी विपक्ष ने, राजस्थान भी लड़ा, छत्तीसगढ़ भी लड़ा, रोजगार का वादा भी किया, सारे वादे हुए सबने, सारी जगहों पर खारिज हो गया विपक्ष। तो ये राजनीतिक परसेप्शन की लड़ाई आपकी कितनी महत्वपूर्ण है भाई? रोजगार देंगे आप अगर सत्ता में आए तो, लेकिन सत्ता में आना ये चुनौती है क्या अभी?
देखिए, एक तो सवाल आपका ये है गरिमा जी कि राजनीति समझा दीजिए, तो सियासत में तो वो बात ही है कि सियासतदार और सत्ताधीश यही चाहता है कि उसके घनघोर अंधेरे को भी सुबह और प्रकाशमय सुबह कहा जाए। सत्ताधीश तो यही चाहता है। अब कई लाइनें हैं, क्या क्या कहें। एक तो यह है कि जब घर में ठंडे चूल्हे पर खाली पतीली है, बताओ कैसे लिख दें कि फागुन की धूप नशीली है। इस देश में जो रोजगार का जो बाजार है, एनएसएसओ का ही एक समय में डेटा था, इस देश में जो रोजगार का जो बाजार है वो 43.41 करोड़ है। इस देश में जो बेरोजगारी का जो दर है इस समय 45 साल के सबसे चरम पर है। आपने उत्तर प्रदेश का एक उदाहरण दिया पुलिस भर्ती का, एक उदाहरण और है। उत्तर प्रदेश में सिर्फ आर ओ ए आर ओ के 416 पदों की भर्तियां निकली और उसमें आवेदन कितना किया, 12 लाख लोगों ने। और 12 लाख लोगों को उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ की सरकार ने किया, क्या किया कि उनका पेपर लीक कराया। उसके बाद क्या किया, न्याय मांगते हुए युवाओं पर लाठी चार्ज कराई और जब लाठी चार्ज करवा लिया सरकार, तब योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने माना कि हाँ उत्तर प्रदेश में पेपर लीक हुआ। और वही नहीं हुआ, उससे पुलिस भर्ती का पहले पेपर लीक हुआ, उससे पहले जो हुआ दरोगा भर्ती में धांधली हुई, उससे पहले ट्यूबवेल ऑपरेटर का पेपर लीक हुआ। यानी उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ कर्मचारी चयन आयोग ने 2017 के बाद जितनी भर्तियां निकाली वो सारे पेपर लीक हुआ। यह है उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के सरकार के रोजगार देने की उपलब्धि। अब देश के आंकड़े पर आइए, जो आपने कहा कि सियासत कैसे होती है। सियासत ऐसे होती है कि जो प्रधानमंत्री चुनाव के समय इस देश में घूम घूम करके और बड़े पूरे गले की ताकत लगा के कहते हैं इस देश के नौजवानों से कि मैं आपको 2 करोड़ रोजगार हर साल दूंगा, तब न मंदिर की बात करते हैं न किसी सांप्रदायिकता की, कम से कम इतनी सुचिता रखे कि आपके अच्छे दिन लाएंगे। अच्छे दिन इन्होंने कैसे लाया? 2 करोड़ रोजगार देने वाले लोगों ने जब सवाल किया तो इस देश की सदन में वही सरकार ने कहा कि हम विगत 9 सालों में केवल 7,21,000 रोजगार दे पाए, जो ऊंट के मुंह में जीरा से भी कम होगा। इस देश में जहां भी अब नौजवान रोजगार मांग रहा है, आज, आज के डेट में
लेकिन मनोज, मैंने ये कहा था आपसे, हाँ नहीं, ये तो खैर सरकार ने सदन में डेटा रखा जो आप बता रहे हैं। एक फ़ीसदी से भी कम जितनी सरकारी नौकरियों में एप्लीकेशन आए उसका एक फ़ीसदी से भी कम सरकार रोज़गार दे पाई सरकारी नौकरियों में। ये सदन में रखा हुआ डेटा है। मनोज, लेकिन मैं चाहती थी राजनीति समझाइए ना। मध्य प्रदेश हार गया विपक्ष, राजस्थान हारा, छत्तीसगढ़ हारा, और bjp के पास ताल ठोकने के लिए है कि भाई हमें 2014 का जनादेश मिला, 19 का मिला। ये ये राजनीतिक परिदृश्य समझाइए जरा, परसेप्शन की लड़ाई।
देखिए, राजनीति तो इस तरह समझ, हाँ हाँ राजनीतिक, हाँ परसेप्शन की लड़ाई तो यही है ना कि इन लोगों से जब शाम को रोजगार के नाम पर और महंगाई के नाम पर जब शाम को इस देश का युवा निकलता है, आंदोलन करता है, तो सुबह मंदिरों में ये लोग वही लोग हैं कि मांस रखवा देंगे।
हाँ।
ये ये जो बुनियादी सवाल है, जो निर्भीक सवाल है, वो सवाल कैसे डाइवर्ट हो जाए, ये राजनीति का परसेप्शन है। अब देश के प्रधानमंत्री जो 9 साल 10 साल तक इस मुल्क के प्रधानमंत्री रहे, अपने किसी भी जिम्मेदारी के प्रति जवाबदेह नहीं है, उस पर प्रतिबद्ध नहीं है। वो 500 साल आगे नहीं 500 साल पीछे ले जाते हैं। और उस व्यक्ति से, उस नेतृत्व से क्या सोचेंगे जो बाबा गोरखनाथ को और कबीर और तुलसी को, रैदास को एक साथ बताता है, जबकि गुरु गोरखनाथ और कबीर और तुलसी के कार्यकाल में 500 साल का अंतर है। तो जो लोग इस तरह के झूठ से अपनी बाजार तय करते हों, जो लोग निरा झूठ बोलते हों, अब मैं ये जानना चाहूंगा कि उत्तर प्रदेश का आंकड़ा दे रहा हूं, उत्तर मैं खत्म कर रहा हूं, मैं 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 खत्म कर रहा हूं, एक सेकंड दीजिए, एक सेकंड।
तो ये तो चैलेंज है ना Manoj Singh काका विपक्ष का, यही यही तो चैलेंज है। मैं राजीव रंजन से सवाल पूछ लूं, अभी नए नए सरकार, नए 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 आपके खेमे से दूसरे,
उत्तर प्रदेश,
हाँ कहिए मनोज, हाँ कहिए कहिए।
उत्तर उत्तर प्रदेश में जिन जिन शिक्षा शिक्षा मित्रों को प्रधानमंत्री चुनाव के समय उनको न्याय देने की बात किए, आज आज 10 साल की सरकार और उत्तर प्रदेश के 7 साल के सरकार में 5000 लोगों ने आत्महत्या करी। अभी उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश कर्मचारी अधीनस्थ कर्मचारी चयन आयोग से एक भर्ती निकली है कृषि सहायक की, उसमें 3400 पद निकला है और दलितों पिछड़ों का उसमें जो हक, हक और हिस्सेदारी है वो जीरो कर दी गई है, ओवरलैपिंग खत्म कर दी गई।
अच्छा ठीक है, ठीक है मनोज,
तो सरकार ने हर उस तरह का प्रबंध किया है जिससे दलितों पिछड़ों को हाशिए पे रखा जाए।
हाँ अब मैं इसका जवाब लेती हूँ राजीव रंजन से।